जीले के सभी सरकारी स्कूलों में संचालित MDM के तहद बच्चों को दिये जाने वाले भोजन में अब उलट फेर की संभावना समाप्त हो जाएगी स्कूलों में सिक्षकों की उपस्तिती से लेकर छात्रों का प्रोफाइल एवं MDM का रिपोर्ट भी इस इक्षकों स्पोर्टल पर अपलोड करना होगा अब स्कूलों में कितने बच्चों ने मध्यान भोजन किया है इसकी रिपोर्ट हर दिन इस इक्छा कोस पोर्टल पर दर्ज की जाएगी इस सिक्षा कोस पोर्टल पर हर दिन माध्यान भोजन से जूड़ी रिपोर्ट नहीं भेज जाने पर सम्बंदित इस्कूल के परधान अध्यापकों के खिलाफ कड़ी करवाई की जाएगी परधान अध्यापकों के नियुक्ति 50 पर 30 आरक्षन के अधार पर होगी इस सम्मंद में सिक्षाई भाग की ओर से सभी जीलों को निर्देश जारी किया गिया है। निर्देश के मताब एक प्रात्मिक विद्याले में 40,247 प्रधान अध्यापकों की नियुक्ती होने वाली में 50% अरक्षन के धार पर रोश्टर क्लिरेंस होगा। यानि देश सभी जीला सी छवतदिकारियों को दिया गिया है। चात्रों को भी फायदा मिला। इससे पढ़ाई के लिए परतियक विसे के लिए सिक्षक भी मिले हैं और कई स्कूलों में सिक्षकों की कमी पूरी हो गई है। इसके साथ ही धूप बारिज से बच्चों को होने वाली समस्याओं से छुटकारा मिला। हलाकि सिक्षा मंतरी सुनिल कुमार ने कहा कि जरजर और भवन हीन स्कूलों के भवन निर्मान के लिए काम किया जा रहा है। प्रात्मिक अस्तर पर परतियक विधान सभा में पाँच प्राइमरी और पाँच सेकंडरी जरजर स्कूल के निर्मान के लिए काम किया जा रहा है। मर्जवाले स्कूल के बच्चे और सिक्षक नए स्कूल में ट्रांसफर कर दिये गए हैं। सरकारी विध्यालों में सिक्षवी भाग के निदेश पर फांडेशनल लिट्रेसी और नियुमरीक यानि एफलेन कीट की खरीद में बैग और जियोमेटरी के घटिया समान की आपूर्ती हुई है। देड़ हजार रुपिय के कीट में बा मुश्किल सवा देड़ सो रुपिय के समान उपलब्द कराया रहे हैं। अब बैग और एफलेन कीट खरीद घटाले का उल्लेक भी हो रहा है। यह घटाला स्रीजन घटाले से भी बड़ा बताया जा रहा है। फालेरिया उन्मूलन कार्जकरम के तहत सरकारी वा नीजी विद्यालों में जागरूकता कार्जकरम होगा। यह कार्जकरम 13 जीलों में होगा 10 अगस से 27 अगस 2024 तक घर घर जाकर स्वास्त कर्चकरताओं दवारा फालेरिया से बचाओ की दवा का सेवन कराया जाएगा। यह जनकारी मद्यान भोजा निदेशालर के निदेशक वप्रात्मिक शिछा निदेशक मित्रेस मिस्रा ने बुद्धवार को दी। राज्य के हर स्कूल में छात्र छत्राओं के नुपात में ही सिक्षकों के पदस्थापन की करवाई सिक्षा विभाग ने सुरू कर दी है इसी करम में विभाग ने राजभर के स्कूलों में सिक्षकों की उपलब्ध दा और उनकी आवशकता की रिपोर्ट तीन दिनों के अंदर मांगी है जीलों को जारी निर्देश में कहा गया है कि कोटी वार सिक्षकों की संख्या भेजें बच्चों के अनुपात में कितने अतरिक्त सिक्षक हैं या भी जनकारी मांगी गई है इस से अस्पष्ठ होता है कि अब सिक्षकों का अस्थानांतरन इस्कूलों में उपस्तित छात्र छात्राओं की संख्या के हिसाब से किया जाएगा प्रदेश में सरकारी विद्यालेओं के सिक्षकों के अस्थानांतरन के लिए ऑनलाइन आवेदन लिये जाएंगे अस्थानांतरन वा पदस्थापन की संसोधित नियम आवली लागू होने के बाद ऑनलाइन आवेदन लेने की परकिरिया प्ररंब होगी इसकी जनकारी सुचना के रूप में सिक्षावी भाग के अपर मुक्सचिव डॉक्टर एस सिदार्थ के कार्याले कच के सामने वाली दिवार के नोटिस बोट पर चिपका दी गई है उसमें अंकीत किया गया है कि अनेक सिक्षक वक्रमचारी स्थनांतरन के लिए आवेदन लेकर सिक्षावी भाग में आते हैं जबकि सिक्षावी भाग में सिक्षकों के अस्थनांतरन वपदस्थापन है तू नियमावली का संशोधन प्रकिरिया अधीन है संसोधित नियमावली अधिसूचित होने के बाद अस्थनांतरन है तू ओनलाइन अवेदन प्राप्त किया जाएगा जिसकी सूचना भविस्ज में सभी को दे दी जाएगी कि राज्य में पहली सक्षमता परिक्षा पास सिक्षकों की चल रही कौंसलिंग में 32 सिक्षकों की डिगरी पर सवाल उठे हैं इनमें धिकान सिक्षकों की बीड की डिगरी संदेह के घरे में है जीलों से मिली खबरों के मताबिक काउंसलिंग के दोरान छे जीलों में 32 सिक्षकों की डिगरी में विसंगती पाई गई है इनमें जिन सिक्षकों की बीर्ड की डिगरी पर सवाल उठे हैं वह इसलिए सम्बंदित डिगरी उन संस्थानों की है जो राजी सरकार के सिक्षाई भाग की सूची में आमानने है संबंधित सिक्षकों को संबंधित जीलों के जीला काचक्रम पतिकारी दवारा कारण बताव नोटिस दिया गिया है ऐसे सिक्षक प्रात्मिक से लेकर माधमिक तक के हैं आपको याद दिला दूँ कि औरंगाबाद में जो 6 सिक्षक संदेख के घरे में आये हैं, सभी जीला पर इसनत माध्मिक सिक्षक हैं, इनमें 5 ऐसे हैं जिनकी बीर्ट की डिगरी पर सवाल उठे हैं, एक सिक्षक का मामला विसे विसंगती का है, जिन 5 सिक्षकों के 1 डिगरी उन संस्थानों से है जो सिक्षाई भाग की सूची में आमानने है